हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Ramgarh Tech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जो इंडियन आर्मी का रैली झारखंड में शुरू होने वाला है 1 अप्रैल से, उसका ऑनलाइन किस तरह से अप्लाई करना है आज के इस वीडियो में आपको पूरा अपडेट देंगे। अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा देखिएगा और शुरू से लेकर आखिरी तक का प्रोसेस हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरा जानकारी यहाँ पर मिलेगा और आप कहीं पर भी गड़बड़ा नहीं सकेंगे, आसानी से फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए फॉर्म को कैसे भरना है पूरा डिटेल में हम देख लेते हैं। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले ज़रूरी सूचना आपको देना चाहेंगे। दोस्तों अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल के थ्रू बात करना चाहते हैं तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। जी हाँ, call me for the phone consultation app. जी हाँ, आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आपको करना क्या होगा, देखिए आपको मेरा चैनल सर्च करने के लिए देखिए यहाँ पर मेरा यूजर नेम आपको दिख रहा होगा। जी हाँ, R T at the rate C M four आपको यह लिख कर सर्च करना पड़ेगा। इसे लिखेंगे उसके बाद आपका मेरा चैनल यहाँ पर आपको दिखने लगेगा। जी हाँ, आपको मेरा चैनल यहाँ पर दिखने लगेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल करने का ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ, और वहाँ पर आपको कुछ शुल्क देना पड़ेगा और आप मुझसे डायरेक्ट कॉल करके बात कर सकते हैं। जी हाँ, जितना मन चाहे उतना बात कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन रहता हूँ, वहाँ पर आपको शेड्यूल मिलेगा कब से कब तक मैं ऑनलाइन रहता हूँ। ग्रीन कलर से आपको शो करेगा मेरा चैनल पास, आप समझ जाइएगा ऑनलाइन है। आप मुझे बेहिचक कॉल कर सकते हैं, मैं आप सभी को टाइम दूंगा, जितने लोग कॉल करना चाहते हैं कर सकते हैं। फॉर्म को भरने के लिए आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट खोलना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इसे ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। देखिए आपको ऊपर में रेड कलर से ऑफिस एंट्री Apply Online, उसके बाद नीचे J C O O R apply login. तो आपको करना क्या होगा, हमको ऑनलाइन करना है तो यहाँ पर अप्लाई लॉगिन में क्लिक करेंगे, जे सी ओ ओ आर लिखा हुआ हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इंटरफेस होगा इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में अप्लाई करने के लिए बोल रहा है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए, और राइट साइड में आपको लॉगिन करने के लिए बोल रहा है। तो जो लोग पहले से अगर रजिस्ट्रेशन करा चुके तो उनको लॉगिन करना है और जो नया कर रहे हैं उसको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो दो तरफ देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, लॉगिन करने के लिए बोल रहा है राइट साइड में और लेफ्ट साइड में न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोल रहा था। हमको यहाँ पर नया फॉर्म भरना है तो हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देंगे। अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन किए हैं, पहले से ही इसका फॉर्म भर चुके हैं, पिछले साल भरे हैं, तो आपको लॉगिन करके फॉर्म भरना पड़ेगा, जो आपका यूजर आईडी होगा, पासवर्ड होगा। तो चलिए हम यहाँ पर नया फॉर्म भरते हैं। हम सबसे पहले रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा, कंटिन्यू लिखा हुआ आपको राइट साइड में, उस पर क्लिक करना होगा।
इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा सर्च लेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है अभी थोड़ा सा स्लो चल रहा है साइट। इंडियन आर्मी का साइट हमेशा ही थोड़ा सा स्लो चलता है। अब देखिए यहाँ पर पर्सनल डिटेल डालने के लिए बोल रहा है, तो हमको यहाँ पर देखिए वन बाय वन सारा डिटेल डालना है। और उसके बाद एक चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, अगर आधार कार्ड में आपका डेट ऑफ बर्थ अलग है और स्कूल में आपका डेट ऑफ बर्थ अलग है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन लेता है। जब हम इसे रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, लॉगिन करके जब फॉर्म भरने लगेंगे, उस समय आधार वेरिफिकेशन लेने लगता है। अगर आपका सेम नहीं रहा तो आप फॉर्म कभी नहीं भर पाएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ आधार में और स्कूल में सेम होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर फॉर्म को भर सकेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले आपको आधार नंबर डालना है, उसके बाद कैंडिडेट नेम डालना है, उसके बाद फादर नेम डालना है, मदर नेम डालना है और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको डालना है जो आपका स्कूल में होगा। तो डेट ऑफ बर्थ आप स्कूल वाला ही डालें, अगर आधार में अलग है तो आपको उसे एडिट करवाना पड़ेगा, उसको आपको सुधरवाना पड़ेगा, उसके बाद अप्लाई करना होगा। उसके बाद ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ये दो चीज़ आपको कंपलसरी है क्योंकि इसमें ओटीपी जाएगा। तो इसको डालने के बाद सबमिट में हमको क्लिक करना है। डिक्लेरेशन यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें टिक करके हम इसमें क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मेल पर एक ओटीपी जाएगा। जी हाँ, जिस मेल का आईडी देंगे आप वहाँ पर एक ओटीपी जाएगा। उसके बाद देखिए आपको उस ओटीपी को यहाँ पर डालना पड़ेगा, तभी आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल होगा। और आप फ्यूचर में कभी भी पासवर्ड वगैरह अगर आप सेट करते हैं या फिर भूल जाते हैं तो ईमेल के थ्रू आप उसे फिर से रीसेट कर सकते हैं। तो चलिए हम अपना ईमेल आईडी खोल लेते हैं और वो ओटीपी देख लेते हैं। तो देखिए हमारा ओटीपी यहाँ पर आपको दिख रहा है। अब हमको ये ओटीपी को यहाँ पर डालकर हमको सबमिट करना होगा। अगर ओटीपी नहीं आता है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि थोड़ा सा स्लो चलता है साइट, तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा, आपका आधा डिटेल यहाँ आ जाएगा। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन का पूरा डिटेल डालने के लिए बोलेगा। अगर आप अपेयरिंग में हैं तो वो भी डाल सकते हैं, अगर आप पास नहीं किए हैं या फिर अपेयरिंग है, आपका पढ़ाई चल रहा है, तो वो सब आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए जैक बोर्ड है या फिर स्टेट बोर्ड है या फिर सीबीएसई है, जो भी बोर्ड आपका होगा उस अनुसार आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद स्टेट पूछ रहा है आप कहाँ से पढ़ाई किए हैं, वो सब एजुकेशन डिटेल आपसे पूछ रहा है, तो ये सब आपको डालना है। आपका सर्टिफिकेट नंबर डालना है। सर्टिफिकेट नंबर इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो सर्टिफिकेट नंबर आप जो भी डाले होंगे उसको याद रखिएगा या फिर आप लिख करके रख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको स्टेट बोल रहा है, डिस्ट्रिक्ट बोल रहा है, तहसील बोल रहा है, तो ये भी सबसे ज़रूरी चीज़ है। आप जहाँ के निवासी हैं वहीं का ही आप डालें। उसके बाद देखिए यूज़र नेम, यूज़र नेम डालने बोल रहा है और पासवर्ड डालने बोल रहा है, जिससे कि आप लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो यूज़र नेम में आप अपना ईमेल आईडी डाल सकते हैं, सबसे आसान तरीका है।
ईमेल आईडी आप डालेंगे तो याद रहेगा। और पासवर्ड में आपको शुरू में अल्फ़ाबेटिक डालना है, उसके बाद स्पेशल करेक्टर डालना है, उसके बाद आपको नंबरिक डालना है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको समझा रहा हूँ, कुछ इस तरह से आप बनाकर डाल सकते हैं। जैसे कि आपका ये नाम है, ठीक है, नाम है, मान लीजिए आपका ये नाम हुआ या फिर आपका ये नाम अनिल कुमार हुआ, तो आपको करना क्या होगा, पासवर्ड किस तरह से बनाना है चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, ए को बड़ा लिखना होगा। जी हाँ, ए को बड़ा लिखेंगे, उसके अलावा सब स्मॉल लिख देंगे। उसके बाद एट द रेट डालकर आप नंबरिक बना सकते हैं वन टू थ्री फोर, जब या फिर आपको जो रखना है आपका स्पेशल करेक्टर और अल्फ़ाबेटिक उसके साथ नंबरिक, ये तीनों आइटम आपको मिलाकर ही पासवर्ड बनाना है, तभी यहाँ पर लेगा। अगर आप सिंपल पासवर्ड डालेंगे तो नहीं लेगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पर पासवर्ड को सेट करना है। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड में भी आपको इसी तरह से सेट करना है। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं। उसके बाद नीचे देखिए कैप्चा है, उस कैप्चा को आपको वन बाय वन यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद देखिए हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। हमारे सामने यहाँ पर सेव करने के लिए बोल रहा है पासवर्ड, तो आप इसे निवर में क्लिक कर दें। उसके बाद देखिए हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा इंटरफेस। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए बोल रहा है चेक एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन है। यहाँ पर आपको गोरखा है, ट्राइब है, उसके अलावा यहाँ पर जनरल में आप भर सकते हैं, नॉन डिस्पेंसरी कैटेगरी में भर सकते हैं। तो आप जिससे रिलेटेड होंगे आप भर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको लेफ्ट साइड में बहुत सारा ऑप्शन है, प्रोफाइल है, Apply Online है, हिस्ट्री एप्लीकेशन है, change password, admit card, affidavit, feedback, तो बहुत सारा ऑप्शन है। एडमिट कार्ड जब आएगा तो आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड वाले पर क्लिक करना होगा। अभी हमको अप्लाई करना है ऑनलाइन, तो Apply Online में हम क्लिक करेंगे। Apply Online में क्लिक करने के बाद हमारे सामने देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। अब हमको करना क्या होगा, फॉर्म को भरना है। तो चलिए फॉर्म को भर लेते हैं हम सबसे पहले। तो देखिए यहाँ पर नीचे में आपको ग्रीन कलर से अप्लाई लिखा हुआ नज़र आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करना है, हमको फॉर्म भरना है। यहाँ पर कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर फ़ोटो सिग्नेचर डालना है। उसके अलावा देखिए यहाँ पर आपको रिलीजन कौन से कैटेगरी से आप हैं वो सब पूछ रहा है, तो ये आप अपने अनुसार भर सकते हैं। उसके बाद फ़ोटो यहाँ पर आपको डालना है और सिग्नेचर डालना है। पाँच से लेकर बीस के बी तक का फ़ोटो होगा, सिग्नेचर आपका पाँच से लेकर दस के बी तक का होना चाहिए। तो इस तरह से आपको यहाँ पर फ़ोटो सिग्नेचर बना लेना। चलिए हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम फ़ोटो डाल चुके हैं। अब हम आपको नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर से हमारे सामने कुछ इंटरफेस होगा। यहाँ पर देखिए प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आपको डालने के लिए बोल रहा है। यहाँ पर फर्स्ट में परमानेंट एड्रेस आपको डालना है और आपको कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस आप जहाँ पर रहते हैं उसका एड्रेस आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर वन बाय वन मैं डाल लेता हूँ, जो आपका होगा आप उस अनुसार यहाँ पर अपना हिसाब से डाल लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अगर सेम है तो टिक करके आप यहाँ पर सेम कर सकते हैं। उसके बाद सेम करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम कर लेते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद हमारे सामने फिर से एक पेज ओपन हो जाएगा। पेज ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पर कैटेगरी पूछ रहा है कि आप कौन सी कैटेगरी के हैं। अगर आप कोटा वगैरह में आते हैं तो आपको उस अनुसार यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो हम कोई भी कोटा में नहीं डाल रहे तो यहाँ पर हम नॉन डिस्पेंसरी कैटेगरी में क्लिक कर दिए। उसके बाद नीचे में देखिए गोरखा है, उसके अलावा अदर भी अंडमान निकोबार ये सबसे अगर बिलोंग करते हैं तो पूछ रहा है, तो ये आप अपने अनुसार कर सकते हैं अगर आप कोटा वगैरह में आते हैं तो। एस टी एस सी में आते हैं तो ट्रिबल्स रिकॉग्नाइज ट्रिबल्स एरिया में आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद देखिए सेव एंड क्लिक में आपको कर देना है। उसके बाद क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको कोर्स वगैरह पूछ रहा है, कोर्स आपका क्या है, कितना पढ़ाई की है वो आपको पूछेगा। उसके बाद आपको ये डालना है। उसके बाद बोर्ड यूनिवर्सिटी आपका क्या है वो आपको डालने के लिए बोल रहा है। तो जैसा आपका होगा, अगर सी बी एस ई होगा या फिर अगर आप स्टेट बोर्ड से बिलोंग करते हैं, ओपन स्कूल से है, प्राइवेट से है, उसके अलावा अदरवाइज अगर आप किसी संस्था से किए हैं तो वो अपना भर के उसका सीरियल नंबर, रोल नंबर डालकर सबमिट कर देना है। उसके बाद देखिए रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुल हो गया। अब यहाँ पर नीचे में आप आएंगे तो आपको देखिए यहाँ क्वालिफिकेशन के हिसाब से आपको सब्जेक्ट चुनना होगा और उसका टोटल मार्क्स, मार्क्स ऑब्टेन कितना मार्क्स लाए हैं, आउट ऑफ मार्क्स कितना में लाए हैं, तो यहाँ पर 100 में कितना नंबर है, इस तरह से आपको वन बाय वन ऐड करना होगा। ऐड न्यू रो, तो आपको यहाँ पर क्लिक करके आपको वन बाय वन इसे ऐड करना पड़ेगा। हर सब्जेक्ट में आपको करना पड़ेगा नंबर ऐड, क्योंकि इसमें बोला गया है कि आप जैसा भी ट्रेड चुन रहे हैं, जैसा भी आप पोस्ट चुन रहे हैं, पोस्ट के अनुसार वहाँ पर नंबर भी बनाया गया, जैसा कि मैं बताया हूँ आपको। उसके बाद आपको डालकर सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर फाइनल सबमिशन के लिए बोलेगा। तो देखिए यहाँ पर सबमिशन आपको फाइनल करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पर पूरा डिटेल दिखाया जा रहा है, कहीं मिस्टेक है तो सुधार सकते हैं आप, कैंसिल कर सकते हैं। तो चलिए हम फाइनल सबमिट करेंगे। सबसे आखिर में हमने मार्क्स डाला है। उसके बाद मार्क्स डालने के बाद जैसे ही हम सबमिट में क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर फुल डिटेल में दिखेगा हमारा फॉर्म। उसके बाद हम सबमिट में क्लिक कर देंगे। हम जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए thank you for your submission, यहाँ पर हमको इस तरह से इंटरफेस हो जाएगा। तो हमारा जो है एप्लीकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है और नीचे में हमारे सामने एक पीडीएफ फाइल आ जाएगा हमारा एप्लीकेशन फॉर्म का, जो हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड करने के बाद आप इसे प्रिंट ले लीजिए, इसका एक प्रिंट।
एक प्रिंट लेने के बाद आप इसे रख लीजिए अपने पास सुरक्षित, और आप रैली में जाने के लिए तैयार है। बस एडमिट कार्ड का इंतज़ार रहेगा। एडमिट कार्ड जैसे आएगा आप इसको लेके एडमिट कार्ड निकाल लीजिएगा। यूजर आईडी पासवर्ड डालकर आपको एडमिट कार्ड निकाल लेना है और आपको रैली में चले जाना है। जो जो डॉक्यूमेंट मैं बताया हूँ वो सब लेके आपको जाना पड़ेगा। तो इस तरह से पूरा डिटेल बनाया गया। आशा करता हूँ वीडियो में सारा कुछ समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों ग्रुप में शेयर कीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आप सभी का रिप्लाई करने का जरूर कोशिश करूंगा। और आप में से कितने लोग फॉर्म को भर रहे हैं, इस रैली में कितने लोग जाने वाले हैं, नीचे अपना नाम और जिला का नाम कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए।